जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज आपके लिए लेके आए हैं एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन से कन्वर्जन, जहां पे हम लोग पढ़ेंगे preparation of but-2-ene from but-1-ene. कैसे बनाएंगे आप ब्यूटीन से But-2-ene, तो आइए देखते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लेफ्ट साइड But-1-ene लिया हुआ है, राइट साइड But-2-ene है और बीच में क्वेश्चन मार्क लगाया हुआ है। तो यहाँ पे आपको वो कंडीशंस, वो रिएजेंट्स स्पेसिफाई करने हैं जिसका यूज करके but-1-ene easily convert हो जाए But-2-ene में। बच्चों यहाँ पे दो स्टेप, दो कंडीशन हम अप्लाई करेंगे But-1-ene के लिए, जिससे वो कन्वर्ट हो जाएगा But-2-ene में। तो आइए देखते हैं कैसे। यहाँ पे आप देखिए But-1-ene का रिएक्शन HBr से करा रहे हैं, मार्कोनिकोव एडिशन कहलाता है। यहाँ पे आप जानते हैं कि जब भी किसी अनसिमेट्रिकल, ये जो But-1-ene है ये अनसिमेट्रिकल एल्कीन है, अनसिमेट्रिकल एल्कीन का जब भी आप एडिशन कराएंगे HBr के साथ में तो ये मार्कोनिकोव एडिशन कहलाता है। यहाँ पे HBr का नेगेटिव पार्ट Br है, ये उस डबल बॉन्ड वाले कार्बन पे जाएगा जिसपे H atom कम होंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इन दोनों डबल बॉन्डेड कार्बन पे, इस वाले कार्बन पे H का नंबर कम है तो Br इससे कंबाइन हो जाएगा। चलिए मैं कंबाइन करता हूं। अब आप बताइए कि यहाँ पे डबल बॉन्ड डबल का क्या हो जाएगा, सिंगल हो जाएगा और इस वाले CH2 के साथ कंबाइन हो जाएगा ये वाला H, तो ये बन गया CH3। अब बच्चों देखिए हमारा बन क्या गया है। अगर हम इसकी नेमिंग करें सिंपली तो नेमिंग क्या होगा, 2 ब्रोमो, सही बताया आपने, इसका नाम होगा 2 ब्रोमो, जी हाँ, ब्यूटेन। तो ये आपका हेलो एल्केन का एक एग्जाम्पल बन गया है। अब इसके बाद यहाँ पे एक दूसरी कंडीशन लगाते हैं, एल्कोहलिक QH के साथ में हम लोग इसको हीट करेंगे। और आप जानते हैं जब भी किसी हेलो एल्केन को आप एल्कोहलिक QH के साथ गर्म करते हैं तो ये रिएक्शन बन जाती है डीहाइड्रोहेलोजिनेशन। अब यहाँ पे आप जानते हैं कि डीहाइड्रोहेलोजिनेशन का मतलब है removal of hydrogen and halogen. ये सिंपली अल्फा बीटा एलिमिनेशन भी कहलाता है। तो अब तो आपको याद आ गया होगा अल्फा बीटा एलिमिनेशन का मतलब क्या होता है। अगर मैं यहां पर बात करूं इस 2 ब्रोमोब्यूटेन कंपाउंड के अंदर जिस कार्बन पे आपका हेलोजन लगा है या ब्रोमो लगा है उसको अल्फा बोलेंगे और उससे नेक्स्ट कार्बन जो है वो बीटा होंगे। तो यहाँ पे ये वाला कार्बन बीटा होगा, ये बीटा होगा, लेकिन एग्जैक्टली बीटा नहीं बोलेंगे क्योंकि इस वाले कार्बन के पीछे कुछ नहीं लगा है लेकिन इसके पीछे मिथाइल लगा है। तो इन दोनों का जो एनवायरनमेंट है, केमिकल एनवायरनमेंट, वो दोनों का अलग है। तो हल्का सा डिफरेंशिएट करने के लिए हम लोग उसको बीटा डैश बोल सकते हैं, लेकिन ये सिर्फ एनवायरनमेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, दोनों ही बीटा है। क्या है आपको क्लियर है?
तो यहाँ पे इस रिएक्शन के अंदर डीहाइड्रोहेलोजनेशन में अल्फा पोजीशन से हमारा हेलोजन बाहर आएगा और बीटा पोजीशन से हमारा हाइड्रोजन बाहर आएगा। लेकिन यहाँ पे धर्म संकट आ गया कि सर दो बीटा है तो आप किस वाले बीटा कार्बन से हाइड्रोजन का रिमूवल करेंगे? तो ऐसी कंडीशन में ध्यान रखिएगा, एक कंसेप्ट होता है हमारा, एक रूल होता है जिसका नाम है, जरूर सुने होंगे, सेटजेफ रूल। जी हाँ, सेटजेफ रूल जो होता है ये रूल अब यहाँ पे एप्लीकेबल होगा। सेटजेफ रूल जो होता है ये हमारा डीहाइड्रोहेलोजनेशन में हमारी हेल्प करता है और मेजर प्रोडक्ट को आइडेंटिफाई कराता है। अब यहाँ पे देखिए कि दो बीटा कार्बन है तो आपको देखना है कि जिस बीटा कार्बन पे एच एटम कम होंगे, रिपीटिंग अगेन, जिस बीटा कार्बन पे हाइड्रोजन एटम कम होंगे उस वाले कार्बन से एच एटम बाहर आएगा। तो आप यहाँ पे खुद ही देख लीजिए कि ये वाला बीटा और बीटा डैश में किसके पास एच एटम कम है, तो इस वाले बीटा कार्बन पे एच एटम कम है, तो यहां से एच निकलेगा, यहां से हेलोजन निकलेगा, तो प्रोडक्ट आपका कुछ ऐसा बनता हुआ दिखाई पड़ेगा, सी एच बचेगा, बॉन्ड यहाँ पे आपका डबल हो जाएगा, यहाँ पे सी एच और यहाँ पे रहेगा सी एच थ्री। और ये कंपाउंड तो आप जानते ही हैं, इसका नाम क्या होगा, इसका नाम होगा But-2-ene. तो यहाँ पे आप देखिए इजीली आपने कन्वर्ट कर दिया है But-1-ene को But-2-ene में। दो स्टेप लगे हैं यहाँ पे। पहले स्टेप में But-1-ene का आपने मार्कोनिकोव एडिशन कराया, मार्कोनिकोव एडिशन में But-1-ene का रिएक्शन एच बी आर से हुआ जिससे ये कन्वर्ट हो गया टू ब्रोमोब्यूटेन में। उसके बाद आपने एल्कोहलिक क्यू एच के साथ में इसको हीट किया और इसको बोलते हैं डीहाइड्रोहेलोजनेशन, अल्फा बीटा एलिमिनेशन कहलाता है। यहाँ पे सेटजेफ रूल यहाँ पे एप्लीकेबल होगा जिसकी वजह से यहाँ पे मेजर प्रोडक्ट जो है But-2-ene होगा। तो होपफुली आपको ये कन्वर्जन क्लियर हुआ होगा। अगले वीडियो में हम आपके लिए डिफरेंसेस लेके आएंगे। डिफरेंसेस में पहला डिफरेंस हम लोग करेंगे But-1-ene और But-2-ene के बीच। अगर आपको कोई रिएक्शन मिक्सचर दे दिया जाए और पूछे कि भाई how will you differentiate between these two, तो आपको पता होना चाहिए कि वो कौन सी केमिकल रिएक्शंस हैं जिनको यूज करके आप बता सकें कि But-1-ene और But-2-ene कैसे डिफरेंशिएट होंगे।